मैन ऑफ द मैच में एलईडी करी है हमने और मैन ऑफ द सीरीज़ में स्कूटी, इलेक्ट्रिक स्कूटी देंगे। टोटल सोलह दिन का टूर्नामेंट है, इकतीस मैच होंगे टोटल।
bhiwani premier league के नाम से हम ये करवा रहे हैं और बिल्कुल आईपीएल की तर्ज पर है। भिवानी के खिलाड़ियों को ही मौका मिलेगा, बाहर से कोई खिलाड़ी नहीं होगा। इन ग्रास का ग्राउंड जो भिवानी जिले में आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, गुड़गांव और दिल्ली की तर्ज पर ग्राउंड तैयार किया गया। भिवानी शहर का भी कोई भी खिलाड़ी आके यहाँ पे खेल सकता है। मेरे गाँव के बच्चे बजरी रोडी के ग्राउंड में खेलते थे, मेरे को बड़ा दिल दुखी होता था, इसलिए मैंने अपने गांव की, मेरे खेत की खुद की पर्सनल ज़मीन में पाँच एकड़ में क्रिकेट क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किया है।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और भिवानी वालों के लिए इससे बड़ी खुशखबरी नहीं हो सकती। और ख़ास तौर पे बात करूं तो खिलाड़ियों के लिए, जो लोग जीते हैं खेल के लिए, जो लोग मरते हैं खेल के लिए, जो सोते हुए सपने भी देखते हैं कि किसी ना किसी टूर्नामेंट का हिस्सा है, भिवानी के उन होनहार युवाओं के लिए, खिलाड़ियों के लिए ये वीडियो है, क्योंकि भिवानी में आईपीएल की तर्ज पर bpl शुरू हो रहा है। कमाल की बात है ना। फिलहाल इन युवाओं ने बीड़ा उठाया है और इनके हाथों में ये पोस्टर आपको दिख रहा होगा। ये फिलहाल पोस्टर जिस पे आप देख सकते हैं कि ढाई लाख रुपए के नाम, एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए, बहुत सारे ऐसे इनाम रखे हैं इन्होंने जो कि खिलाड़ियों को मिलने वाले हैं। खिलाड़ी वो जो इस bpl का हिस्सा बनेंगे और टीमों का सिलेक्शन होगा वैसे ही जैसे आईपीएल में होता है, बोलियां लगेंगी, पैसे मिलेंगे और बहुत सारे लोग तो यहाँ से अर्न कर सकते हैं, क्योंकि जिन्होंने टीम खरीदी वो भी मालामाल और जो जिनकी बोलियां लगी, जो खेले वो भी मालामाल। फिलहाल bpl के लिए ये फिलहाल टीम खड़ी है और रवि भाई हैं। रवि भाई, पूरा ये मैटर क्या है और कब से इसके लिए आपने फ्रेंचाइजी कब देंगे, किस तरीके से आपका ये bpl स्टार्ट होगा, कब क्या डेट रहने वाली है?
डेट है सर सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, चार दिन के लिए ट्रायल्स होंगी। उसमें प्लेयर्स आएंगे, अपनी ट्रायल्स देंगे और उससे फिर वो जो आठ टीमें होंगी वो अपने ऑक्शन में, ऑक्शन के लिए उनको वहाँ से सेलेक्ट करेंगे। और छब्बीस तारीख को ऑक्शन होगा इस टूर्नामेंट का और तीस मार्च से मैच शुरू होंगे। और ये टूर्नामेंट है पाँचवा सीज़न, जो पहले चार साल कराया हमने अमित वशिष्ठ फाउंडेशन से, Amit Vashisht memorial T twenty tournament कराते थे हम हर साल, और चार साल से करा रहे थे वो। पाँचवें साल हम थोड़ा बड़ा करना चाहते थे, इसलिए भिवानी के प्लेयर, प्लेयरों के लिए हमने ये पहल उठाई है और एक बड़ा टूर्नामेंट करने की कोशिश की है।
तो भाई फिलहाल रेवाड़ी खेड़ा गांव में खड़ा हूं। रेवाड़ी खेड़ा में आप देख सकते हैं दीपक भाई, गांव वाले प्यार से सरपंच कहते हैं, लेकिन चूक गए क्योंकि रिजर्व सीट थी फिलहाल, लेकिन सरपंच वाला काम कर दिया है गांव वालों के लिए, खिलाड़ियों के लिए, ये अपनी ज़मीन ही यूं लगा दी खेल के लिए, जो इसको बुआई के लिए, जुताई के लिए रखना ही नहीं, खिलाड़ियों को समर्पित कर दी। लगभग पांच एकड़ के आसपास आपने जमीन।
जी भाई, भाई मेरा भी एक सपना था गांव की सेवा करने का, लेकिन भगवान किस्मत भी नहीं थी और मौका नहीं मिला। लेकिन मैं मौका ये मैंने पूरा करूँगा, क्योंकि मैं युवा हूँ और युवाओं की फीलिंग समझता हूँ, भावना समझता हूँ। मेरे
मैन ऑफ द मैच में एलईडी करी है हमने और मैन ऑफ द सीरीज़ में स्कूटी, इलेक्ट्रिक स्कूटी देंगे।
मेरे गांव के बच्चे बजरी रोड़ी के ग्राउंड में खेलते थे, मेरे को बड़ा दिल दुखी होता था, इसलिए मैंने अपने गांव की, मेरे खेत की खुद की पर्सनल ज़मीन में पाँच एकड़ में क्रिकेट क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किया है, जो मेरे पिता पूज्य पिताजी की याद में ठाकुर आज़ाद सिंह स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के रूप में बनाया है। ये मैंने गांव वालों को समर्पित कर दिया, खिलाड़ियों को समर्पित किया है। भिवानी शहर का भी कोई भी खिलाड़ी आके यहाँ पे खेल सकता है। हम खिलाड़ियों को बढ़ावा देते आए हैं और देते रहेंगे आगे भी।
अच्छा, पिच स्पेशल तैयार की जा रही है, स्पेशल बाहर से मिट्टी मंगाई है, यहाँ पे नेट वगैरह सब कुछ लगाया जाएगा।
स्पेशल ये नेशनल तर्ज के स्तर पर ग्राउंड बनाया है। मिट्टी है जो फिरोजपुर झिरका से मंगवाई है। तरह तरह के हमारे पास एक्सपर्ट बुलाए हैं हमने पिच बनाने के लिए। और ग्रीन ग्रास का ग्राउंड जो भिवानी ज़िले में आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, गुड़गांव और दिल्ली की तर्ज पर ग्राउंड तैयार किया गया।
अच्छा, तो लगभग पाँच एकड़ में आपने स्पेशली छोड़ दिए, ये यूं है कि इसमें जो जुताई तो अब करनी ही नहीं।
नहीं करनी है, क्योंकि मेरे पूज्य पिताजी श्री ठाकुर आज़ाद सिंह के नाम से मैंने ये ज़मीन ग्राउंड के रूप में दी है और इस ग्राउंड का नाम भी ठाकुर आज़ाद सिंह स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के रूप में रखा है।
अच्छा, जिस तरीके से आप लोग चार सालों से अमित वशिष्ठ के नाम से करवाते आ रहे थे, जो प्रतियोगिता को टूर्नामेंट होता था, उसको अब किस तरीके से खिलाड़ियों के फायदे से सोचा आप लोगों ने?
चार साल हमने बड़ी मेहनत से टूर्नामेंट करवाया और जो टूर्नामेंट हम करवाते थे उसको पूरे देश में जिसकी चर्चा होती थी, लेकिन हमारे मन में कमी थी क्योंकि उसमें सर्विसेज, रेलवे, एयरफोर्स बाहर की टीम आती थी, लेकिन भिवानी शहर के खिलाड़ियों को बहुत कम मौका मिलता था। उस बात को देखते हुए हमने अब की बार स्पेशल भिवानी के खिलाड़ियों के लिए ये प्लेटफॉर्म दिया है ताकि मेरे शहर के युवा इस खेल में खेलें और आगे बढ़े, उनको पैसा कमाने का मौका भी मिलेगा, उनका नाम भी होगा और आगे भी उनको बढ़ने का मौका मिलेगा।
अच्छा, इसमें सिर्फ भिवानी वाले ही खेलेंगे?
सिर्फ bhiwani premier league के नाम से हम ये करवा रहे हैं और बिल्कुल आईपीएल की तर्ज पर है। भिवानी के खिलाड़ियों को ही मौका मिलेगा, बाहर से कोई खिलाड़ी नहीं होगा।
अभी कमाल की बात है, bpl आपने सुना होगा, उसमें एक कोटा अलग होता है, लेकिन ये कोटा भिवानी वालों के लिए है। और इसमें बात करें बच्चों का किस तरीके से भला हो सकता है, खिलाड़ियों का, जिस तरीके से उनको कैश प्राइजेज तो मिलने ही है और एक मैच जीतने पे लाखों रुपए मिलने हैं, उसके साथ साथ और दूसरे क्या मुनाफे आपको लगता है उनके?
जैसे मैन ऑफ द मैच में एलईडी करी है हमने और मैन ऑफ द सीरीज़ में स्कूटी, इलेक्ट्रिक स्कूटी देंगे और तीन हज़ार बेस प्राइस है। कोई भी बच्चा अगर बिकता है उसकी शुरुआत की बोली तीन हज़ार से शुरू होती है। तो बच्चों को तो हर चीज़ में अच्छा ग्राउंड, सात मैच मिलेंगे एक टीम को। जैसे लीग करवाई हमने तो जैसे टोटल सोलह दिन का टूर्नामेंट है, इकतीस मैच होंगे टोटल और लाइव टेलीकास्ट होगा और सब यहाँ यहाँ क्या पूरे नेशनल टीवी पे भी दिखेगा टूर्नामेंट। तो बच्चे अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो उनको आगे भी फ़ायदा मिलेगा, लोग जानेंगे हाँ ये अच्छे प्लेयर हैं और उनको मौका भी मिलेगा कहीं कहीं पर।
तो सारे जैसे युवा हो भाई, खेलते हो क्रिकेट?
यस, खेलते हैं।
तो फिर लगता है आने वाले वक्त में इस bpl में खेल ले तो कहीं ना कहीं ipl वाले भी ढूंढ लेंगे।
हाँ, पक्का।
पक्का?
पक्का।
इन लोगों की कोशिश अच्छी है।
यस।
और कौन कौन सारे ही क्रिकेट खेलते हो, है ना? छोटू आ गया, क्या कितने दिन से खेलते हो क्रिकेट?
सर लगभग फाइव ईयर हो गए।
लेकिन लगता है कि पहले कोई स्कोप था और इसके बाद कोई स्कोप बनेंगे फ्यूचर में?
इसके बाद सर कुछ और ज़्यादा ही होगा, इससे कि गांव के लड़कों को खेलने का मौका मिलेगा। पहले भिवानी खेलने के लिए जाना पड़ता था, अब गांव में खेलने का मौका मिलेगा।
और ये गांव के जो दीपक ने पूरी जमीन दे दी अपनी, डोनेट कर दी खिलाड़ियों के लिए ये।
भाई तो हमेशा युवाओं के लिए बहुत कुछ करते हैं, अब तो और भी स्कोप होगा आगे भी।
हम्म। हम्म हम्म। तो फिलहाल भाई बहुत सारे युवा हैं। भाई साहब, आप कितने साल से क्रिकेट खेलते हो, थोड़ा सा आगे आगे बताएं।
मैं भाई साहब बीस साल से हो गए, मेरी एज हो गई पैंतीस साल की एज हो गई, तो कम से कम बीस बाईस साल से ही क्रिकेट खेल रहा हूँ मैं।
बीस? अच्छा। अच्छा, बचपन से जब से होश संभाला और अपना नाड़ा खुद बांधना शुरू किया तब से क्रिकेट का बल्ला उठा लिया।
क्रिकेट जीवन ही क्रिकेट है अपना तो।
अच्छा। अच्छा, तो ये लोग जो कोशिश कर रहे हैं इससे कितना बच्चों को और ख़ास करके आप लोगों जैसे जिनका जीना मरना ही क्रिकेट है उनके लिए।
ये तो बहुत अच्छा काम हो रहा है। पहले भी ये भाई ने वशिष्ठ के नाम से जो टूर्नामेंट होता था उधर कुछ नहीं था उस ग्राउंड पे, इन्होंने वो ग्राउंड भी बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया, ग्राउंड बनवाया बहुत अच्छे तरीके से, और उससे अच्छा और यहाँ पे कर दिया इन्होंने।
हम्म।
जो बाकी जितने गांव के लोग खेलते हैं मेरे हिसाब से तो जैसे कि जी क्रिकेट ग्राउंड बन रहा है आसपास में तो है नहीं अभी तक तो, बाकी अच्छे लेवल पे बनेगा सब कुछ यहाँ।
हम्म। तो ये क्रिकेट ग्राउंड बन गया तो यूँ मान के चलें कि खिलाड़ियों के लिए तो अच्छा स्कोप है, उसके साथ साथ इतना बड़ा मेरे हिसाब से कोई बड़ा नेता भी नहीं करता कि पांच एकड़ जमीन खिलाड़ियों को ही समर्पित कर दी।
बिल्कुल, ये तो आपको भी पता होगा, आप न्यूज़ वाले हो, आपने भी देखा होगा पूरे भिवानी डिस्ट्रिक्ट में लगा लो या और कहीं लगा लो, ऐसा तो मेरे हिसाब से कहीं हुआ नहीं है।
अच्छा रवि भाई, थोड़ा सा कांटेक्ट के लिए बता दें, इस तरफ आके कांटेक्ट कैसे किया जा सकता है आप लोगों से। हालांकि आपने ये पंपलेट जो है ये बनवा लिए हैं, लेकिन कैसे कांटेक्ट किया जा सकता है इसमें टीम और जो लोग फ्रेंचाइजी, हालांकि मैंने सुना है कि आ, आठ लोगों की टीम होनी है, चार लोग चार फ्रेंचाइजी के आसपास तो जा चुकी हैं आपकी, तो क्या कहना चाहेंगे जो लोग फ्रेंचाइजी या खेलने के लिए इच्छुक हैं वो कैसे कांटेक्ट करें?
हाँ। हाँ जी, हाँ जी। ये जो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए गए हैं, वैसे हम इसकी ऐड करेंगे, पूरे शहर में भी करेंगे, पूरे डिस्ट्रिक्ट में गांव है 450, जैसे भिवानी गांव में जितने भी गांव हैं सब में आप ऐड करेंगे।
हम्म, हम्म,
और दूसरी बात, इसमें कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं और हमसे संपर्क करें, टीम जिसको चाहिए उसको भी आना, हमारे नंबरों पे कॉल करेंगे।
हम्म।
और प्लेयर्स हैं वो ये जो ग्राउंड है रेवाड़ी खेड़ा में, यहाँ के अपनी ट्रायल दें 17, 18, 19, 20 तारीख को।
जी, तो फिलहाल भाई देख सकते हैं भिवानी के इस गांव ने और गांव के एक युवा ने पहल की है। इस पहल से आने वाले वक्त में खिलाड़ियों की किस्मत चमकेगी, उसके साथ साथ बहुत सारा कैश है जो आपको मिलने जा रहा है इस टूर्नामेंट में। आज तक किसी ने नहीं सोचा होगा, खास करके अपनी जमीन तक खिलाड़ियों के लिए समर्पित कर दी, यानी डोनेट कर दी है। फिलहाल आप लोग इस वीडियो को जरूर शेयर कर दें, इन खेल प्रेमियों को जो कॉन्फिडेंस है उसको बढ़ाने के लिए। फिलहाल ऐसा प्रयास कोई नहीं करता। मैं बहुत जगह जाता हूँ, इन भाइयों ने भी कही है और हकीकत है, नेता लोग सिर्फ वायदे करते हैं, लेकिन ये नेता नहीं बने, गांव के सरपंच नहीं बने, चुनाव नहीं लड़ा, उसके बावजूद आज सरपंच से बेहतर कर रहे हैं। फिलहाल खिलाड़ियों के इस प्रयास को एक अंगूठे से आप अप्रिसिएशन दे सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो को शेयर कर दें और ये लाखों का कैश प्राइज है, आने वाले वक्त में आपका बच्चा, आपका रिश्तेदार, आपका अड़ोसी पड़ोसी जीत सकता है bpl के थ्रू। bpl के लिए दो शब्द कमेंट में लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद, राम राम, जय हिंद।